हेलो दोस्तों, welcome back to PMF IAS environment video lecture series. जैसे कि आप सभी जानते हैं, ये पूरी की पूरी सीरीज जो है वो PMF IAS की Environment बुकलेट के ऊपर बेस्ड है। ये थर्ड एडिशन है, मार्केट के अंदर इजीली अवेलेबल है, आप जाकर के इस थर्ड एडिशन को परचेज कर सकते हैं। उसी के बेसिस पर हम लोगों ने पूरी की पूरी PMF IAS की Environment वीडियो लेक्चर्स को डिजाइन किया है। ये पूरा लेक्चर सीरीज मेरे द्वारा प्रेजेंटेड है। दोस्तों, मेरा नाम है Rishabh Sharma and this booklet series को हम लोग कवर कर रहे हैं। ये हमारी सेकेंड वीडियो है, फर्स्ट वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, आप जाकर के उसको पहले देखिए, क्योंकि ये पूरी की पूरी जो वीडियो सीरीज है वो कनेक्टेड है। अगर आप एक भी वीडियो लेक्चर्स को मिस करते हैं तो नेक्स्ट वाली वीडियो जो है आपको समझने में थोड़ी सी तकलीफ हो सकती है, आपको बहुत अच्छे से कंसेप्चुअल क्लैरिटी नहीं आ पाएगी। और अभी जो ये सेकंड वीडियो है दोस्तों, ये chapter one of the PMF IAS environment booklet है। वो क्या है? Environment, habitat and ecosystem. एक बार टेबल ऑफ कंटेंट्स को भी देखिए, इंडेक्स को भी नजर मारिए। इंडेक्स में आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि फर्स्ट वीडियो में हम लोगों ने बात करी थी what is environment, what is habitat and what is ecosystem. Ecosystem को हम लोगों ने पूरे रूप से कवर नहीं किया था, बट हाँ एक ग्लांस देखा था कि भैया होता क्या है इकोसिस्टम। तो जल्दी से देखते हैं इकोसिस्टम क्या था, एक बार रिवाइज करिए फटाफट से। इकोसिस्टम कुछ नहीं भैया, क्या था? इंटरैक्शन था बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट्स का। ये इंटरडिपेंडेंसी को हम लोग क्या बोलते थे? इकोसिस्टम कहा करते थे, जहां पे बायोटिक का होना बहुत आवश्यक है, यानी कि life is the essential component of ecosystem. और हम लोगों ने बात करी थी कि हैबिटेट कुछ नहीं बल्कि छोटे इकोसिस्टम होते हैं। सो, यहां पर हम लोग सबसे पहले तो कंपोनेंट्स ऑफ इकोसिस्टम को डिस्कस कर चुके हैं। अबायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट्स होते हैं, इन दोनों को आप फटाफट से एक बार पिछली वीडियोस में देखिए कि what is abiotic, what is biotic component. अब फाइनली हम लोगों को क्लासीफाई करना है इकोसिस्टम्स को। देखो इकोसिस्टम्स को भी ना डिफरेंट रूप से आप क्लासीफाई कर सकते हो। जैसे क्लासिफिकेशन के कई तरीके हो सकते हैं। सबसे ब्रॉड तरीका क्या है, सबसे बड़ा तरीका क्या है? नेचुरल और मैन मेड में क्लासीफाई कर दोगे। नेचुरल और मैन मेड में क्लासीफाई करने का मतलब क्या हुआ कि भैया सिंपल सी बात है, देखिए ऐसा है, इकोसिस्टम यानी कि वहां पर जहां पर लाइफ मौजूद है वो अगर नेचुरली बनाई गई है, नेचर के द्वारा बनाई गई है, नेचुरल सर्कमस्टांसेस से बनी है, तो आप बोल दो उसको कि वो एक नेचुरल इकोसिस्टम है। और यही चीज अगर इंसान ने बनाई है तो आप बोल दो मैन मेड इकोसिस्टम। अब देखिए जैसे आपको मैं बोलूं फॉरेस्ट, फॉरेस्ट क्या आपने बनाया है, मैंने बनाया है? जी नहीं, फॉरेस्ट जंगल ये खुद से बनाए गए इकोसिस्टम है, खुद से प्रकट हुए इकोसिस्टम्स हैं। आगे हम लोग पढ़ेंगे इकोलॉजिकल सक्सेशन के अंदर कि किस तरीके से ये बनते हैं, पर यस ये घासें, ये जंगल, ये सब कुछ खुद से इवॉल्व हुआ है। पर अगर मैं आपसे बोलूं कि भाई एक बात बताइए, एक एक्वेरियम को चेक करिए जाके, एक्वेरियम आप जानते हैं जहां मछलियों को रखा जाता है, और उस एक्वेरियम के अंदर जब आप झांक के देखोगे तो आपको दिखेगा मछलियां तैर रही हैं, यानी कि लाइफ तो वहां पर भी मौजूद है। ऐसी मौजूदगी जहां पर जिंदगी तो है, पर वो बनाई किसने है? ह्यूमंस ने बनाई है। एक और एग्जांपल देता हूं मैं आपको। धान की खेती आप लोग समझते होंगे, जब चावल की खेती होती है, धान की खेती होती है, तो जो वाटर होता है उसको इनिशियली बहुत ज्यादा प्रेजेंट किया जाता है, यानी कि वाटर की जो अवेलेबिलिटी है इनिशियल टाइम पीरियड में बहुत ज्यादा रहती है। तो होता क्या है कि वो पानी से ढका रहता है पूरी धान की खेती इनिशियल टाइम पीरियड में, और वहां पर लाइफ मौजूद हो जाती है, यानी कि सांप और कुछ तरीके के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, कुछ तरीके के अर्थवॉर्म्स वहां पे मौजूद है। तो जिंदगी तो मौजूद वहां पर भी है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं कि भैया क्रॉपलैंड्स ऑफ मेज। तो मेज के क्रॉपलैंड्स में भी जनरली आपको देखने को मिलेगा कि जिंदगी मौजूद होती है। चावल की खेती में भी यही चीज देखने को मिलती है। गार्डन्स हो सकते हैं, बोटानिकल गार्डन्स, कि एक माली ने क्या करा, बोटानिकल गार्डन बना दिया है, और वो किसने बनाया है, एक ह्यूमन ने बनाया। तो ह्यूमन एक इकोसिस्टम बना सकता है, उसको बोलते हैं ह्यूमन मेड इकोसिस्टम। एक हो सकता है नेचुरल इकोसिस्टम। अच्छा, एक और तरीके से आप क्लासिफाई कर सकते हो उसको, और उसको बोलते हैं टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम और एक्वेटिक इकोसिस्टम। अभी टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम और एक्वेटिक इकोसिस्टम का फर्क क्या है? देखिए, टेरेस्ट्रियल का मतलब होता है लैंड, ऐसे इकोसिस्टम जो जमीन पर पाए जाते हैं, लैंड पर पाए जाते हैं, the land on which we stand, उसको बोलते हैं टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम। और एक्वेटिक इकोसिस्टम का मतलब होता है वो सभी इकोसिस्टम जो पानी के अंदर पाए जाते हैं, यानी कि in the water. On the land is terrestrial, in the water is aquatic ecosystem. अभी टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम के एग्जांपल देखो फटाफट से, फॉरेस्ट इकोसिस्टम हो सकता है, ग्रासलैंड हो सकता है, डेजर्ट हो सकता है, और कई तरीके के हो सकते हैं। इसको हम लोग अभी आगे आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे जब मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा बायोम्स। बायोम्स कुछ नहीं बल्कि बड़े इकोसिस्टम होते हैं। आगे हम लोग कवर करेंगे कि biomes are nothing but bigger ecosystem, और इसमें टाइप्स ऑफ बायोम्स में हम टेरेस्ट्रियल बायोम्स या टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम्स को कवर करने वाले हैं। सो अभी के लिए सिर्फ इतना ही ध्यान रखिएगा कि टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम कई तरीके के होते हैं, टुंड्रा से लेके टाइगा से लेके बोरियल से लेके ट्रॉपिकल, टेम्परेट, बहुत तरीके के मिलेंगे, डेजर्ट इकोसिस्टम मिलेगा। और जब एक्वेटिक इकोसिस्टम की बात करी जाती है तो एक्वेटिक इकोसिस्टम को भी अगेन दो हिस्सों में डिवाइड करा जाता है। जैसे ना पानी के अंदर जो इकोसिस्टम है उसको दो रूप से देखा जाता है। कैसे? एक तो है on the basis of salinity. Salinity का मतलब क्या होता है कि नमक के कणों के अनुसार, नमक के कणों के अनुसार मतलब पार्ट्स पर थाउजेंड, कि एक हजार अगर हम लोग you know उसके हिस्से करते हैं तो उसमें नमक का कंटेंट कितना है, कितना नमकीन है पानी, उसके हिसाब से भी डिपेंड करेगा इकोसिस्टम। जैसे कि अगर मैं आपसे बोलूं डॉल्फिन जो है, डॉल्फिन जिसको हम लोग बोलते हैं सुसु, गैंगेटिक डॉल्फिन। अभी गैंगेटिक डॉल्फिन इज कॉल्ड सुसु, और ये इंडियन डॉल्फिन के नाम से जानी जाती है, और ये फ्रेश वाटर इकोसिस्टम के अंदर ही पाई जाती है। ऑन द अदर हैंड अगर मैं आपसे बोलूं इरावड़ी डॉल्फिन, इरावड़ी डॉल्फिन भी एक तरीके की डॉल्फिन है, बट ये ब्रैकिश यानी कि उस तरीके के पानी में पाई जाती है जहां पे खारा पानी होता है, बहुत ज्यादा नमकीन भी नहीं होता और बहुत ज्यादा फ्रेश भी नहीं होता। तो on the basis of salinity भी आप देखेंगे हैबिटेट्स अलग-अलग होते हैं जानवरों के।
तो भाई सिंपल सी बात है कि on the basis of salinity भी आप डिवाइड कर सकते हो। जैसे fresh water ecosystem, fresh water मतलब वो सभी you know water sources जहां पे पार्ट्स पर थाउजेंड अगर आप चेक करते हो कि कितनी सैलिनिटी है वो 0.5 से कम आती है। तो if your parts per thousand is less than 0.5 तो उसको बोलते हैं फ्रेश वाटर इकोसिस्टम। अच्छा, ब्रैकिश इकोसिस्टम कौन से होते हैं? जहां पे जो सैलिनिटी का लेवल है 0.5 से लेके 35 पीपीटी तक देखने को मिलता है। तो 0.5 से लेके 35 पीपीटी तक अगर आपकी सैलिनिटी का लेवल है तो आप बोलिए उसको ब्रैकिश, खारा पानी, बहुत ज्यादा खा मतलब you know मीठा भी नहीं होता है और बिल्कुल नमकीन भी नहीं होता है, खारा पानी होता है। और अगर आप समुद्र का पानी चेक करोगे, मरीन इकोसिस्टम को चेक करोगे, तो यहां पर जो पार्ट्स पर थाउजेंड है वो 35 से भी अधिक मिलते हैं। तो अलग-अलग इकोसिस्टम में अलग-अलग जानवर डिपेंडिंग अपॉन सैलिनिटी भी रहते हैं और इकोसिस्टम्स के अंदर भी हम लोगों ने इसको डिवाइड किया है। एक और तरीके से आप इकोसिस्टम्स को डिवाइड कर सकते हो, ये एक्वेटिक इकोसिस्टम्स को। एक तो था सैलिनिटी, एक दूसरा तरीका क्या है, on the basis of flow of water, यानी कि पानी का फ्लो कितनी तेज है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे बोलूं, एक तो होता है लोटिक, एक होता है लेंटिक। अभी लोटिक और लेंटिक में फर्क क्या है, ध्यान से सुनिएगा। लोटा जानते हो, लोटा जो मंदिर में आप ले जाते हो लोटा, और कहते हैं कि लोटा जब गिर जाता है तो लुढ़कता रहता है, तो याद रखना लोटिक का मतलब होता है वो सभी इकोसिस्टम जो फ्लोइंग वाटर में होते हैं, यानी कि बह रहे होते हैं, जहां पे पानी बह रहा होता है। जैसे आपको एग्जाम्पल में समझाया जाए तो रनिंग वाटर, भाई रनिंग वाटर, रनिंग वाटर में मतलब क्या हुआ, रनिंग वाटर का मतलब हुआ रिवर्स, स्ट्रीम्स, ये सब क्या रनिंग वाटर है, पानी रुका हुआ नहीं है, स्थायी रूप में नहीं है। और अगर मैं आपसे बोलूं लेंटिक, लेंटिक का मतलब होता है स्टैंडिंग वाटर। स्टैंडिंग वाटर किसमें मिलेगा आपको, पॉन्ड इकोसिस्टम में। पानी एक जगह रहता है, उसमें नया पानी भर सकता है। कब भर सकता है, जब बारिश हो, बट ऐसा नहीं है कि पानी की मूवमेंट हो रही है, फ्लो हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग भी इकोसिस्टम के अंदर जानवर रहते हैं। सो ये एक बेसिक क्लासिफिकेशन देखने को मिलता है। एक और तरीके से आप क्लासिफाई कर सकते हो कि बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट जो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। अब इसमें थोड़ा सा फर्दर हम लोग डिवाइड करते हैं अबायोटिक और बायोटिक को। चलिए, जब मैं बात करता हूं अबायोटिक कंपोनेंट्स की, तो इसको दो रूप से डिवाइड करा गया है। एक तो बोला गया है क्लाइमेटिक, एक बोलते हैं इडैफिक। अब देखिए इडैफिक और क्लाइमेटिक में फर्क क्या है। इडैफिक का मतलब है everything that is with related to the soil. Soil से रिलेटेड अगर कोई भी चीज होती है, जैसे पीएच ऑफ द सॉइल की एसिडिक है या बेसिक है, ये एक सॉइल का कंपोनेंट होता है। अब आप बोलोगे इससे क्या फर्क पड़ता है, भाई बहुत फर्क पड़ता है, क्योंकि कुछ जानवर ऐसे होते हैं, कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जो एसिडिक सॉइल में रहते हैं, कुछ बेसिक सॉइल में रहते हैं, कुछ न्यूट्रल वाले Environment में रहते हैं, तो पीएच लेवल से भी ऑर्गेनिज्म का डिफर कर सकता है। मिनरल्स कहां पर you know phosphorus ज्यादा है, कहां पे नाइट्रोजन ज्यादा है, कहां पे सल्फर ज्यादा है, इस तरीके के मिनरल कंपाउंड्स भी इकोसिस्टम को डिफाइन कर सकते हैं। टोपोग्राफी, किस तरीके की वहां पे स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं, वो भी डिफाइन कर सकता है क्या सैंड ड्यून्स बनते हैं, वहां पे गड्ढे बनते हैं, बहुत सारे तरीके की चीजें हैं जो डिफाइन कर सकती है वहां के Environment को, वहां के इकोसिस्टम को। सिमिलरली क्लाइमेटिक फैक्टर्स यानी कि बारिश कितनी होती है, बारिश कम होती है, ज्यादा होती है, बायोम्स में पढ़ेंगे हम लोग। There are something known as deciduous. Deciduous का मतलब क्या होता है, जो you know एक समय अपने लीव्स को शेड करते हैं क्योंकि पानी नहीं मिल पाता है। तो पतझड़ आपने सुना होगा कि एक समय जरूर आता है कि पेड़ जो है अपनी लीव्स को शेड कर देते हैं ताकि ट्रांसपीरेशन के प्रोसेस को बचा सकें। ऐसे ही अगर मैं बोलूं सनलाइट, कुछ हैं जो प्लांट्स डार्क लाइट में रहते हैं, कुछ सनलाइट के अंदर लाइट को ज्यादा चाहते हैं। विंड, कहीं पे हवा कम चाहिए, कहीं पे ज्यादा चाहिए। कुछ पेड़ ऐसे होते हैं जो सेंसिटिव होते हैं बहुत ज्यादा हवा से, कुछ ऐसे पेड़ होते हैं जिनको अगर ड्राई हवा मिल जाए तो वो मर जाते हैं, गर्म हवा मिल जाए तो मर जाते हैं, हीट वेव्स मिल जाए तो मर जाते हैं। सो टेम्परेचर, ये सब अबायोटिक कंपोनेंट है, हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। अब हम लोगों को थोड़ा सा बायोटिक कंपोनेंट्स को और समझने की आवश्यकता है। देखिए बायोटिक कंपोनेंट्स के अंदर ना तीन हिस्सों में डिवीजन करा गया है, अभी हम लोग आगे भी देखेंगे इसका सब क्लासिफिकेशन। बट एक चीज समझ लीजिए, प्रोड्यूसर्स और ऑटोट्रॉप्स। प्रोड्यूसर्स और ऑटोट्रॉप्स का मतलब क्या है, जो अपना खाना खुद बना सकते हैं। कंज्यूमर्स और हेटेरोट्रॉप्स जो अपना खाना खुद नहीं बना सकते बल्कि प्रोड्यूसर्स पर डिपेंडेंट होते हैं। और जब ये या प्रोड्यूसर्स कोई भी मर जाते हैं तो सैप्रोट्रॉप्स का मतलब होता है वो जो अपनी डेड से एनर्जी को लेते हैं, जो इनको डीकंपोज करते हैं, सो उनको हम लोग बोलते हैं सैप्रोट्रॉप्स या डीकंपोजर्स। क्या यहां तक बात क्लियर है? तो आगे बढ़ते हैं हम लोग और फिर इसको अब थोड़ा डिटेल रूप से देखते हैं। अबायोटिक कंपोनेंट, जैसा कि मैंने आपको बताया, all the non living factors, क्योंकि सिनोनिमसली आप यूज कर सकते हो अबायोटिक को नॉन लिविंग फैक्टर्स के साथ, क्लाइमेटिक और एडैफिक फैक्टर्स में डिवाइडेड है। अच्छा, एक चीज ध्यान रखिएगा, there is a concept known as limiting factor. Limiting factor का मतलब क्या होता है? देखिए कई सारे अबायोटिक फैक्टर्स जो होते हैं वो ऑर्गेनिज्म के सर्वाइवल के लिए बहुत आवश्यक होते हैं, और ये जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के सर्वाइवल के लिए इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं ये लिमिट कर सकते हैं किसी ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे बोलूं कहीं पर खाने की अवेलेबिलिटी बहुत कम हो जाए तो आप देखेंगे वहां पर जो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ है वो रुक जाएगी, एकदम स्टॉप हो जाएगी, कम हो जाएगी। या अगर मैं आपसे बोलूं कहीं पर कंपटीशन बहुत ज्यादा है, यानी कि खाने के लिए मान लीजिए दो पार्ले जी के बिस्किट हैं और इसको खाने वाले अगर हम लोग बोलें दस हजार लोग हैं, तो आप बताओ किसको मिलेगा? जो लड़कर इसको छीन लेगा। तो यानी कि होगा क्या, लड़ाई आपस में करेंगे तो क्या होगा, एक की मौत जरूर होगी, यानी कि एक दूसरे को कुचल कर आगे बढ़ेंगे। कहने का मतलब सिंपल सा ये है, लिमिटिंग फैक्टर्स का मतलब होता है वो सभी चीजें, एनीथिंग that कॉन्स्ट्रेंट्स और रिस्ट्रिक्ट्स, यानी कि रोक देता है ग्रोथ। किसकी ग्रोथ को? ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को। जैसे वो फूड भी हो सकता है, एनर्जी भी हो सकती है, रिसोर्सेज भी हो सकते हैं, प्रीडेटर्स भी हो सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीडेटर्स वाला वो।
पॉइंट। जल मान लीजिए कहीं पर बहुत ज्यादा प्रीडेटर्स है, प्रीडेटर का मतलब क्या होता है, वो जो शिकार करता है और जिस पर वो शिकार करता है उसे हम क्या बोलते हैं, प्रे। तो मान लीजिए कहीं पर शिकारी बहुत ज्यादा हैं, बहुत ज्यादा शिकारी हैं, और जिसके ऊपर शिकार करा जाता है मान लीजिए हिरण, ये बहुत कम है और शिकार करने वाले चीता बहुत ज्यादा हैं, तो फिर क्या होगा, आपस में कंपटीशन होगा, जिसकी वजह से जो फूड की अवेलेबिलिटी रुक जाएगी और चीता की डेथ होना स्टार्ट हो जाएगी। कहने का मतलब लिमिट कर देती हैं कुछ चीजें ऑर्गेनिज्म की रिप्रोडक्टिव कैपेसिटीज को, ग्रोथ की कैपेसिटीज को। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपके लिए कुछ पॉइंट्स लाया हूं, जल्दी से देखते हैं इस बार। क्या सनलाइट एक अबायोटिक फैक्टर है? जी हाँ, सनलाइट एक अबायोटिक फैक्टर है। क्या सनलाइट लिमिट कर सकता है किसी भी ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को? देखिए कैसे कर सकता है। सोलर रेडिएशन आप जानते हैं, अगर आप लोग देखेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, उसके अंदर देखेंगे radio, microwave, infrared, visible, ultraviolet, x-ray, gamma, ये सब इसका कंपोनेंट होता है। तो आप जब साइंस एंड टेक्नोलॉजी में इसको पढ़ेंगे तो डिटेल रूप से पढ़ेंगे, और बस इतना समझ लीजिए जो सनलाइट का पोर्शन है उसमें जो यूवी वाला कंपोनेंट है, देखिए ये यूवी अल्ट्रावायलेट रेडिएशन वाला जो कंपोनेंट होता है या जो यूवी रेज होती हैं, they are very harmful to many organisms. जैसे फॉर एग्जांपल कहा जाता है कि अगर यूवी एंटर कर जाती है तो आपके बॉडी में स्किन कैंसर को ओरिजिनेट कर सकती है, म्यूटेशंस कॉज कर सकती है डीएनए के अंदर। अभी हम लोग इसको पढ़ेंगे, बहुत डिटेल रूप से पढ़ेंगे किस तरीके से यूवी you know खतरा बन सकती है, कहां पर, ओजोन लेयर में। जब मैं आपको पढ़ाऊंगा ओजोन लेयर का डिप्लीशन क्यों हुआ और why there is so much talk about the ozone hole, क्यों मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल और वियना कन्वेंशन जैसी चीजें निकली, तो इसको हम लोग डिटेल में आगे कवर करेंगे। बट अभी के लिए इतना समझ लीजिए कि सनलाइट जो है वो भी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है किसी को लिमिट करने के लिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल ऐसा माना जाता है कि फुल विजिबल स्पेक्ट्रम में, विजिबल स्पेक्ट्रम का मतलब ये वाला कंपोनेंट की बात कर रहे हैं हम, फुल विजिबल स्पेक्ट्रम में सारे कलर्स होते हैं। आप जानते हैं कि व्हाइट जो है वो you know actual में सारे कलर से मिलके ही बना है। तो बोला यह जाता है कि विजिबल स्पेक्ट्रम में रेड एंड ब्लू जो है वो एक्चुअल में सबसे ज्यादा इफेक्टिव माने गए हैं फोटोसिंथेसिस में। तो लाइट भी इफेक्टिवनेस और लिमिट कर सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए किसी पेड़ पर रेड लाइट ज्यादा गिरती है या ब्लू लाइट ज्यादा गिरती है या ग्रीन लाइट ज्यादा गिरती है, उस पर असर अलग-अलग आएगा। यही इंपॉर्टेंस है किस चीज की, विजिबल लाइट की। यही सनलाइट एक लिमिटिंग फैक्टर बन जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे बोलूं high intensity light, high intensity मतलब बहुत ज्यादा गर्माहट वाली लाइट अगर आप कहीं पे गिराते हो या बहुत ज्यादा लाइट कहीं पे गिराते हो तो आपको देखने को मिलेगा कि रूट ग्रोथ और more than the shoot growth हो जाती है। यानी कि जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये पेड़ है और इस पे सनलाइट की इंटेंसिटी बहुत ज्यादा है, तो यहां पर देखने को ऐसा मिला है इकोलॉजिस्ट को कि जो इनकी रूट ग्रोथ है वो ज्यादा हो जाती है और शूट ग्रोथ कम हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होगा, ट्रांसपीरेशन बहुत ज्यादा होगा, पानी का लॉस बहुत ज्यादा होगा, छोटी-छोटी स्टेम्स रह जाती हैं, स्मॉलर और थिकर लीव्स होती हैं ताकि पानी ज्यादा ना उड़े। मतलब आपको ये सब समझने का सिर्फ इतना प्रयास रखना है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है इसमें, सिर्फ इतना सा ध्यान रखना कि sunlight acts as a limiting factor, यानी कि सनलाइट डिपेंड करता है, कहीं पर गिरेगा तो ऑर्गेनिज्म की पॉपुलेशन को रिस्ट्रिक्ट कर सकता है। इवन उसके बहुत सारी चीजें, ज्यादा गर्माहट गिरेगी तो जला भी सकती हैं, कम गिरेगी तो अलग तरीके से परफॉर्म कर सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर आपको बोलूं लो इंटेंसिटी लाइट, लाइट की अगर इंटेंसिटी कम है तो आप देखेंगे वो ग्रोथ, फ्लावरिंग और फ्रूटिंग को रोक देता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप इस सिर्फ डायग्राम को देखिए, आपको पूरी चीजें क्लियर हो जाएंगी। आप देखेंगे एक रीजन है जहां पर लाइट कम है, एक रीजन है जहां पर लाइट बहुत ज्यादा है। एक्सेस लाइट में भी फोटो इनहिबिशन हो जाता है, इनहिबिट कर देता है, यानी कि आप बहुत ज्यादा लाइट मार दोगे ना, मान लीजिए आप क्या करिए, सिंपल सा एक काम करिए, अपने घर में ऊपर जाइए और उस पेड़ को, जो पेड़ है आपके अगर घर में है, तो उसको गर्मी वाले मौसम में सुबह से शाम आप एकदम धूप में रख दो, तपती धूप में, तो आप देखोगे पत्ते जल जाएंगे। ज्यादा सनलाइट देने का मतलब ये नहीं है कि बहुत तेजी से ग्रो कर जाएगा पेड़। या अगर मान लीजिए कुछ ऐसे पेड़ हैं जिनको सनलाइट की आवश्यकता है ग्रोथ के लिए और आप उसको कमरे के अंदर रखेंगे तो कमरे के अंदर इंटरनल Environment में अगर सनलाइट नहीं मिलती है तो वो मर जाते हैं। इसलिए आप देखेंगे कि सनलाइट एक मात्रा में मिलनी चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड एक मात्रा में मिलना चाहिए। ये सब लिमिटिंग फैक्टर्स के रूप माने गए हैं। और आप देख सकते हैं कि sunlight also decides the diversity. Diversity का मतलब क्या कहना चाह रहा हूं मैं यहाँ पे, अगर आप देखेंगे जो सनलाइट है वो सबसे ज्यादा मोस्टली डायरेक्टली आपके इक्वेटर और ट्रॉपिकल रीजन पे पड़ती है, यानी कि जो ये शेडेड रीजन है, मैं जो आपको दिखा रहा हूं टॉरिड रीजन के नाम से आप जानते हो, इस पर सबसे ज्यादा सनलाइट पड़ती है और यहीं पर सबसे ज्यादा डाइवर्सिटी भी है। और जैसे जैसे स्लैंट होती चली जाती है, जैसे जैसे आप देखोगे सूरज की किरणें स्लैंटिंग होती चली जाती हैं, वैसे वैसे यहां पर डाइवर्सिटी कम हो जाती है। यानी कि जब आप पोल्स की तरफ मूव करते हो, ऊपर की तरफ मूव करते हो, एल्टीट्यूड के ऊपर की तरफ मूव करते हो, तो डाइवर्सिटी थोड़ी सी कम हो जाती है। डाइवर्सिटी का मतलब क्या है? स्पीशीज की रिचनेस। स्पीशीज की रिचनेस का मतलब क्या है कि कितने तरीके के, कितने वेराइटी के जानवर आपको वहां पे मिलते हैं। आप अगर आप यहाँ पे you know tropical regions में आएंगे तो आपको variety of animals, birds, you know बहुत सारे ऑर्गेनिज्म दिखेंगे। बट अगर आप यही चीज you know torrid region से ऊपर की तरफ बढ़ने लग जाएंगे तो वहां पर आपको थोड़ा सा ये कम देखने को मिलेगा, because sunlight acts as a limiting factor. देखिए, plants grown in blue light are small, red light results in the elongation of cells and ultraviolet lights are dwarf. जैसे फॉर एग्जांपल आपने एक स्टडी कंडक्ट करिए और अलग-अलग पेड़ को अलग-अलग लाइट की इंटेंसिटी के अंदर रख के देखिए तो आपको पता चलेगा जो ब्लू लाइट वाले होते हैं जितने भी पेड़ वो छोटे रह जाते हैं हाइट में, रेड लाइट अगर उनको ज्यादा मिलती है तो फिर उनकी जो you know पत्तियां होती हैं वो बहुत ज्यादा एलोंगेटेड हो जाती हैं। अगर वो यूवी में रहते हैं तो वो बिल्कुल you know खत्म ही हो जाते हैं, ड्वार्फ हो जाते हैं एकदम।
So the whole point what I am trying to tell you here is sunlight acts as a limiting factor. ऐसे ही और क्या, सनलाइट की बात करोगे तो फ्रॉस्ट भी हो सकता है। फ्रॉस्ट मतलब जब आप देखेंगे you know जम जाती है अगर कोई चीज, फ्रॉस्टिंग हो जाती है, तो आप देखेंगे वहां पर भी सॉइल का मॉइस्चर कम हो जाता है, सॉइल में से मॉइस्चर कम हो जाता है तो प्लांट्स में से मॉइस्चर कम हो जाता है। अगेन वो एक लिमिटिंग फैक्टर बन सकता है। ट्रांसपीरेशन ज्यादा होने की वजह से इंट्रासेलुलर स्पेसेस में you know defrost नहीं हो पाता है और फ्रोज होने की वजह से वहां पे जो मॉइस्चर का कंटेंट है वो बिल्कुल खत्म हो जाता है, जिससे कि प्लांट्स की डेथ हो जाती है। अगेन माय पॉइंट इज, अगर मान लीजिए बहुत ज्यादा you know ठंडा इलाका है और उस ठंडे इलाके में आप इंट्रासेलुलर स्पेसेस को चेक करेंगे प्लांट्स के, यानी कि पत्तियां जो हैं, ये रही पत्ती, इसके बीच में अगर आप स्पेसेस को चेक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर पानी सूख गया है, फ्रॉस्टिंग हो गई है, जम गया है। और इस जमनाहट की वजह से या ये जब जम जाता है तो फिर पत्ते ऐसे हो जाते हैं, यानी कि पत्तों की लाइफ खत्म हो जाती है, जानवर मर जाता है। एक लिमिटिंग फैक्टर है। जरूरत से ज्यादा ठंड, जरूरत से कम गर्मी या जरूरत से ज्यादा गर्मी, ये सब एक लिमिटिंग फैक्टर के रूप में आते हैं। ऐसे ही स्नो है, स्नो क्या करता है, पीरियड ऑफ वेजिटेटिव ग्रोथ को शॉर्ट कर देता है। बहुत ज्यादा ठंड पड़ती है तो बहुत कम टाइम पीरियड ग्रोथ हो पाती है, उतनी ही टाइम ग्रोथ हो पाती है जितने टाइम थोड़ी बहुत सनलाइट पहुंच पाती है। इवन आप देखेंगे कि बहुत ज्यादा ठंड होने की वजह से ये जो ब्रांचेस हैं ये टूट जाती हैं। सो अगेन लिमिटिंग फैक्टर है। टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर कर दोगे तो कोगुलेट हो जाते हैं प्रोटोप्लाज्मिक प्रोटीन्स। जैसे फॉर एग्जांपल आप ये स्ट्रक्चर देखिए, प्रोटोप्लाज्मा देखेंगे आप, प्रोटोप्लाज्म, इसमें आप देखेंगे कि ये जो प्रोटोप्लाज्म होते हैं ये एक्चुअल में थिक हो जाते हैं, थिक लाइक सब्सटेंसेस बन जाते हैं, कोगुलेट कहते हैं उसे, यानी कि इनका स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है, लिक्विड से थिकनेस की तरफ बढ़ जाते हैं। जो ये लिक्विड स्ट्रक्चर होते हैं ये थिक होना स्टार्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि गर्माहट बहुत ज्यादा होने लग जाती है। हाई टेम्परेचर रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस का जो एक बैलेंस बना रहता है उसको भी खत्म कर सकता है। सिमिलरली आप देखेंगे कि डेसिकेशन हो जाता है प्लांट टिश्यूज का। डेसिकेशन का मतलब क्या है कि एक्सेस इवेपोरेशन होने की वजह से, ट्रांसपीरेशन होने की वजह से मॉइस्चर खत्म होने लग जाता है अगर बहुत ज्यादा गर्मी होने लग जाए। So high temperature can lead to DNA damage, water relation, inhibition of growth, toxic compounds, enzyme की एक्टिविटीज को बिगाड़ देता है, फोटोसिंथेसिस कम हो जाता है। In short again temperature also acts as a limiting factor. Similarly minerals या नाइट्रोजन जैसी चीजें भी एक लिमिटिंग फैक्टर है। जैसे for example nitrogen is very essential for the plant hormones. अगर मैं जब भी प्लांट हार्मोन्स की बात करूं या मैं जब भी बात करूं ग्रोथ ऑफ द you know plants, तो nitrogen is very essential. Even अगर मैं आपको बहुत लेमैन टर्म्स में बताऊं, अभी वैसे तो मैं इसको नाइट्रोजन साइकिल में एकदम डिटेल रूप से आपको समझाऊंगा, बट अभी के लिए सिर्फ इतना समझ लीजिए, नाइट्रोजन जो है ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपाउंड है। तभी आप इसको देखेंगे कि यूरिया में या फर्टिलाइजर के रूप में आप इसको छिड़कते हैं। क्यों? क्योंकि डायरेक्टली अवेलेबल नहीं है। डायरेक्टली ये जो नाइट्रोजन है अपने एलिमेंटल फॉर्म में, यानी कि अपने ओरिजिनल फॉर्म में ये नॉन रिएक्टिव है और ये काम में नहीं आ पाती है। किसके काम में नहीं आ पाती है? ये प्लांट्स के बिल्कुल काम नहीं आ पाती है। तो उसके लिए कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स मौजूद होते हैं जो कि हम लोग पढ़ेंगे म्यूचुअलिज्म के अंदर, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप्स के अंदर, नाइट्रोजन साइकिल के अंदर, वो इसको पूरा कर पाते हैं। बट नाइट्रोजन की कमी होने की वजह से प्लांट्स की ग्रोथ रुक सकती है, इसलिए नाइट्रोजन खुद में एक लिमिटिंग फैक्टर बन जाता है। ऐसे ही rainfall, altitude, salinity, pH etcetera, बहुत सारे अबायोटिक फैक्टर्स कुछ नहीं बल्कि एक लिमिटिंग फैक्टर है। जैसे जैसे आप you know vertical zonation में ऊपर की तरफ बढ़ते रहोगे तो आप देखेंगे उस ऊपर की तरफ बढ़ते बढ़ते यू नो रेनफॉल के पैटर्न्स डिफरेंट होते हैं। फिर आप देखेंगे आइस और स्नो होता है बिल्कुल ऊपर, नीचे की तरफ थोड़ा टुंड्रा होता है, फिर नीडल लाइक फॉरेस्ट मिलेंगे, डेसिडुअस मिलेंगे, फिर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट मिलेंगे। धीरे धीरे आप यहाँ की तरफ जाएंगे तो आपको डेजर्ट स्ट्रक्चर्स मिलेंगे। So the point is, altitude पे भी डिपेंड करता है, रेनफॉल पे भी डिपेंड करता है, बहुत सारी चीजों पे डिपेंड करता है कि लिमिटिंग फैक्टर क्या है। अब एक क्वेश्चन करके देखते हैं कि आपने कितना समझा जो अभी तक मैंने आपको बताया। आप बस इसको इतना समझ लीजिए कॉमन लेमैन टर्म्स में, limiting factor means anything that restricts. चलिए, अगर if a tropical rainforest is removed, it does not regenerate quickly as compared to tropical deciduous forest. This is because, कहते हैं कि एग्जाम का क्वेश्चन है ये, यूपीएससी के प्रीलिम्स में पूछा गया है, ऑफिशियल क्वेश्चन है। कहते हैं कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट यानी कि वो एरिया जो ट्रॉपिक्स में पड़ता है और वो रेन फॉरेस्ट है, मतलब कि वहां पे बारिश बहुत ज्यादा होती है। अगर वो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट वाला फॉरेस्ट कोई काट दे, कट कर दे, डिफॉरेस्टेशन हो जाए, किसी भी वजह से खत्म हो जाए, आग लग जाए, फॉरेस्ट फायर लग जाए, खत्म हो जाए, वो इतनी जल्दी दोबारा से रीजनरेट नहीं हो सकता जितनी जल्दी ट्रॉपिकल डेसिडुअस, ट्रॉपिकल डेसिडुअस मतलब उसी ट्रॉपिक वाले Environment में, बट वो फॉरेस्ट जो डेसिडुअस है यानी कि you know कुछ टाइम पीरियड तो उनको पानी मिलता है, मॉइस्चर मिलता है, कुछ टाइम पीरियड उनको बिल्कुल पानी नहीं मिलता, इसलिए वो अपनी लीव्स को शेड कर देते हैं।
उन्हें डेसिडुअस कहते हैं, जो once in year shed their leaves, जो भी प्लांट्स होते हैं। तो एग्जामिनेशन में क्वेश्चन क्या बोला गया, कह रहा है कि ऑल दो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट वाला एरिया वो है जहां पर बारिश बहुत ज्यादा होती है, स्टिल अगर वो गायब हो जाते हैं तो वो दोबारा से उतनी जल्दी रीजनरेट नहीं हो पाते जितनी जल्दी ट्रॉपिकल डेसिडुअस वो वाले फॉरेस्ट जहां पर बारिश सिर्फ छह महीने या चार महीने होती है वो हो जाते हैं। ऐसा बताइए क्यों? आई होप आप क्वेश्चन समझ गए हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है, ऑप्शंस में बोला गया है the soil of rain forest is deficient in nutrients. और जनरली ये पहली स्टेटमेंट पढ़ते ही आपके दिमाग में आएगा कि रेन फॉरेस्ट, और वो भी ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, और ट्रॉपिक्स में तो आपने बताया था सर कि सनलाइट ज्यादा होती है, डाइवर्सिटी ज्यादा होती है, और ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में बारिश ज्यादा होती है, इवन यहाँ पे plants and you know trees बहुत सारे होते हैं, हरियाली बहुत होती है, तो यहाँ पे न्यूट्रिएंट्स की कमी तो हो ही नहीं सकती। सबको जनरली ऐसा ही लगता है। अभी हम इसको दोबारा देखते हैं, बट सेकंड ऑप्शन देखिए, propagules of the trees in a rain forest have poor viability. देखिए प्रोपागुल्स क्या होते हैं, जो ट्रीज के हिस्से होते हैं, जैसे बर्ड्स हो गए, स्पर्स हो गए, स्पोर्स हो गए, ये सारी चीजें जो है कह रहे हैं कि propagules of the trees in a rain forest have poor viability, ऐसा कोई लेना देना नहीं है। The rain forest species are slow growing, बल्कि ये तो बहुत तेज ग्रोइंग होती है, सनलाइट भी है, पानी भी है, सब कुछ है। Exotic species invade the fertile soil of rain forest में भी हो सकता है, बट वो you know exotic species कह लो या इनको इन्वेजिव स्पीशीज कह लो या इनको बाहर से आई गई स्पीशीज कह लो, फॉरेन स्पीशीज कह लो, ये तो ट्रॉपिकल डेसिडुअस में भी हो सकता है। सो ऑप्शन क्या है? ऑप्शन ये है, आप एक बार ये वाली वीडियो देखिए आपको समझ में आ जाएगा। आप देखिए किस तरीके से यहाँ पे बरसात हो रही है कॉन्टिन्यूसली। जहां पर बरसात कॉन्टिन्यूसली होती है वहां पर जो ऊपर लेयर, टॉप लेयर होती है ना सॉइल की, वो बह जाती है ऐसे करके नीचे की तरफ। और एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में, although tropical rain forest has high rainfall, high sunlight, तो उसकी वजह से यहां पर जो यू नो ऑर्गेनिक मैटर है वो ज्यादा बनता है, क्योंकि डिकम्पोजिशन भी तेज होता है। डिकम्पोजिशन ज्यादा होने के लिए क्या चाहिए होता है, सनलाइट होनी चाहिए, गर्मी होनी चाहिए, है ना, मॉइस्ट एनवायरनमेंट होना चाहिए, तो डिकम्पोजिशन का प्रोसेस भी तेज हो जाता है। डिकम्पोजिशन के आगे पढ़ रहे हैं हम, बट अभी के लिए सिर्फ इतना समझो, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में सनलाइट भी है, रेनफॉल भी है, डिकम्पोजिशन भी है, ऑर्गेनिक मैटर भी बन रहा है, और उसकी वजह से top most layer of soil जो सबसे ज्यादा ऑर्गेनिक होती है, जिसमें सबसे ज्यादा फर्टिलिटी होती है, जिसको हम ह्यूमस कहते हैं, वो भी बनता है। स्टिल अगर एक बार ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट कट गए, डिफॉरेस्ट हो गए, खत्म हो गए, तो वो दोबारा से उतनी जल्दी नहीं बन सकते जितनी जल्दी ट्रॉपिकल डेसिडुअस बन सकते हैं। क्यों? क्योंकि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में एक्सेस वाटर रेनफॉल होने की वजह से इसकी जो टॉप लेयर ऑफ सॉइल होती है, सबसे ऊपर की जो लेयर होती है, वो बह जाती है नीचे। तो एक्चुअल में फर्टिलिटी जहां पर होती है, जहां पे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, वो बह जाते हैं। इसीलिए, इसीलिए आप ध्यान से सुनिएगा, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट। इसका क्वेश्चन का आंसर क्या है? A, because tropical rain forest की जो सॉइल होती है they are deficit in nutrients, क्योंकि पानी इतना ज्यादा गिरता है कि ऊपर की लेयर जो है बह जाती है, इसलिए फर्स्ट सही है। और tropical deciduous on the other hand वो पेड़ हैं जो छह महीने, तो मान लीजिए मैं छह महीने तो सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूं, मान लीजिए छह महीने वो आ, हरे भरे रहते हैं, एवरग्रीन टाइप रहते हैं, और छह महीने वो जो हैं पतझड़ में रहते हैं, यानी कि उनके जो पौधे हैं या जो पत्तियां हैं वो you know लीव्स जो हैं फेल कर जाती हैं, तो वो पत्तियां सड़ने लगती हैं या डिकम्पोज होके ऑर्गेनिक मैटर बनाती हैं। तो यानी कि अगर आपसे कोई पूछे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट और ट्रॉपिकल डेसिडुअस में सॉइल की फर्टिलिटी ज्यादा कहाँ है? इधर ट्रॉपिकल डेसिडुअस में। क्यों? क्योंकि छह महीने बारिश होती है, छह महीने नहीं होती है, और जब नहीं होती है तो ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा होता है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में तो पूरे दिन और पूरे साल बारिश होती है, एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं, और इसलिए पानी ज्यादा पड़ने की वजह से वो टॉप लेयर की सॉइल फिसल जाती है, आगे बढ़ जाती है, यानी कि water acts as a limiting factor है। चलिए अब देखिए यहाँ पे एक और क्वेश्चन है असर्शन एंड रीजनिंग पे। असर्शन कहता है coral reefs are generally absent on the western coast of the continents. तो कहते हैं भैया कोई भी कॉन्टिनेंट ले लीजिए और इस कॉन्टिनेंट का जब आप वेस्टर्न मार्जिन देखेंगे तो यहां पर आपको नहीं देखने को मिलेगा कोई भी कोरल रीफ मौजूद है। जबकि रीजनिंग क्या है, क्योंकि वार्म ओशन करंट्स यहां से निकलते हैं और वो एक लिमिटिंग फैक्टर है क्या। सो, मतलब वो ये कहना चाह रहे हैं कि कोरल रीफ, और कोरल रीफ के बारे में हम आगे बहुत डिटेल में पढ़ने वाले, अभी के लिए आप सिर्फ इतना समझ लीजिए, coral reefs are nothing but marine environment में पाए जाने वाली एक स्पीशी है, इनवर्टिब्रेट स्पीशी है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पीशी है जिसको प्रिजर्व करने की बहुत जिद्दोजहद चल रही है। तो क्वेश्चन कैसे आएगा, वो कहेंगे कि वेस्टर्न कोस्ट पे ये नहीं मिलते हैं, और वो इसलिए नहीं मिलते हैं क्योंकि वहां से ओशन करंट्स जाते हैं। अब देखो ये है एक टिपिकल ज्योग्राफी प्लस Environment वाला क्वेश्चन। कभी भी मैं समझना कि डायरेक्टली Environment से क्वेश्चन आता है, ज्योग्राफी की नॉलेज और Environment की नॉलेज मिक्स करके भी क्वेश्चन आ सकते हैं। This is the best question. और आप देखिए इसमें क्या बोला गया है कि both A and R are true, R is the correct explanation of A, both A and R are true but R is not the correct explanation of A, A is true but R is false. So guys मैं जाऊंगा सी ऑप्शन के साथ, A is true but R is false, क्योंकि रीजनिंग गलत दे रखी है। First statement is although correct. So second गलत क्यों है जल्दी से देखो। पहले तो ये है coral reef, coral reef nothing but marine एनिमल्स, इनके बारे में हम लोग बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं। कोरल ब्लीचिंग क्या है, कोरल्स को कैसे प्रोटेक्ट करना चाहिए। बट यहाँ पे आप एक बार देखिए, कोरल रीफ्स को अगर आप नोटिस करेंगे तो generally they are you know absent on the western coast. जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो, यहाँ पर एब्सेंट है, यहाँ पर एब्सेंट है, यहाँ पर एब्सेंट है, यहाँ पर एब्सेंट है, ये वेस्टर्न कोस्ट पर एब्सेंट है, बट ईस्टर्न कोस्ट में सारे मिलेंगे। और वो क्यों मिल रहे हैं, उसके पीछे का रीजन क्या है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो वेस्टर्न कोस्ट पर वार्म करंट्स नहीं बल्कि कोल्ड करंट्स जाते हैं। कोल्ड करंट देखिए आप, ये सभी कोल्ड करंट्स हैं। अगर मैं आपको यहां पर बोलूं, ये सारे के सारे देखिए आप कोल्ड करंट्स मौजूद हैं। ये कोल्ड करंट्स की वजह से यहां पर नहीं हो पाता है, क्योंकि कोरल रीफ को एक टेम्परेचर चाहिए होता है और कोल्ड करंट्स वहां पे ठंडा एटमॉस्फेयर बनाते हैं, हाई प्रेशर रीजन बनाते हैं, जिसकी वजह से वहां पे बारिश नहीं हो पाती है या वहां पे जो टेम्परेचर उस लेवल पे नहीं पहुंच पाता है जिस लेवल पे कोरल्स को सर्वाइवल के लिए चाहिए होता है, इसलिए वेस्टर्न कोस्ट पर ये गायब होते हैं। यानी कि यहाँ पे temperature acts as a limiting factor. एक और देखिए, हाई टेम्परेचर एंड एरिडिटी, यानी कि सूखापन जो है रूट ग्रोथ को बढ़ाता है, और हाई टेम्परेचर और aridity desiccation in the plant को भी बढ़ाता है। दोनों ऑप्शन क्या बोल रहे हैं, कहते हैं कि कहीं पर you know ये प्लांट है, uh, मान लीजिए यहाँ पे टेम्परेचर ज्यादा हो गया और सूखापन ज्यादा आ गया, तो इसकी रूट्स जो हैं वो you know develop कर जाएंगी नीचे की तरफ, या तो वो नीचे डेवलप करती हैं या फिर वो साइड्स में डेवलप करती हैं पानी के लिए। बट हाँ, रूट्स डेवलप जरूर होती हैं। क्यों? क्योंकि सूखापन बहुत ज्यादा हो जाता है और वो ही रीजन है। डेसिकेशन का मतलब होता है removal of moisture. Removal of moisture का मतलब इवाट्रांसपीरेशन ज्यादा होने की वजह से जो आपका ट्रांसपीरेशन ज्यादा हो गया, जिसकी वजह से हाई टेम्परेचर में और एरिडिटी में रूट ग्रोथ ज्यादा होती है। सो, यहां पर आप देख सकते हैं ये रही रूट डेवलपमेंट्स ज्यादा देखने को मिलती हैं। In the mountainous ecosystem which of the following act as a limiting factor. एक और क्वेश्चन है, कहते हैं माउंटेन रीजन में क्या-क्या लिमिटिंग फैक्टर बन सकता है। क्या चेंज इन टेम्परेचर एल्टीट्यूड के साथ एक लिमिटिंग फैक्टर है? क्या change in soil profile with altitude यानी कि हाइट के साथ एक लिमिटिंग फैक्टर है? क्या change in oxygen content with altitude एक लिमिटिंग फैक्टर है? And answer is all of the above. देखिए फॉर एग्जांपल यहां पे आप देख सकते हैं टेम्परेचर वर्सेस एल्टीट्यूड। आप जब टेम्परेचर और एल्टीट्यूड को देखेंगे तो विद एल्टीट्यूड टेम्परेचर चेंजेस। यहां पर आप देख सकते हैं ऑक्सीजन को विद हाइट, जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ बढ़ते हैं तो ऑक्सीजन का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो कम होता चले जाता है। इसलिए आप देखेंगे पहाड़ों पर लोगों को ब्रीद इन करने में, ऑक्सीजन लेने में थोड़ी सी तकलीफ होती है, इसलिए वो ऑक्सीजन सिलेंडर्स कैरी करके चलते हैं।
सो यहां तक इफ आपको समझ में आ रहा है कि यहां पर क्या बोला जा रहा है, सॉइल का स्ट्रक्चर भी आप देख सकते हैं, सॉइल का स्ट्रक्चर जो है वो भी डिफर करेगा विद एल्टीट्यूड, क्योंकि जो सॉइल नीचे की तरफ मिलती है वही सॉइल ऊपर की तरफ नहीं मिलती। एल्टीट्यूड में आप देखिए बेडरॉक पे आर तरीके की सॉइल है, बेडरॉक होराइजन पे यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं अनवेदर्ड रॉक होता है और सबसे ऊपर ऑर्गेनिक होराइजन होता है, फिर टॉप सॉइल होती है। So with altitude soil also changes. चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, which of the following best describes the term dieback. Dieback का मतलब क्या है? क्या ये प्रोग्रेसिव डाइंग होती है usually backwards from the tip of any portion? क्या ये नियर एंड होता है ब्लैक होल का? साइंस एंड टेक्नोलॉजी का क्वेश्चन। क्या ये रिलेशनशिप है होस्ट और पैरासाइट का? क्या ये इनमें से कुछ भी नहीं है? आपसे ऑप्शन पूछा जाएगा, आपको आंसर देना है ए। मैं आपको एक कंसेप्ट समझाना चाहता हूं, व्हाट इज डाईबैक। देखिए डाईबैक का मतलब क्या होता है, जनरली अगर मैं आपसे बोलूं सबसे पहले अगर प्लांट मरता है तो प्लांट पता है कैसे मरता है? जैसे मान लीजिए ये पेड़ है और इस पेड़ को आप मरा हुआ कब देख पाओगे? पेड़ को मरा हुआ तब देख पाते हो जब उसकी रूट्स जो होती है ना ये सूख जाती हैं। यानी कि सबसे पहले इसकी रूट्स में मान लो कोई कीड़ा लग गया, कोई डिसीज लग गई इसके रूट्स में, तो जनरली ऐसा देखने को मिलता है कि इसकी रूट्स में डिसीज होने की वजह से नीचे से ऊपर प्लांट मरता है। यानी कि पहले रूट्स पे असर दिखता है, फिर उसके ट्रंक्स पे दिखेगा, फिर उसकी पत्तियों पे दिखेगा और जनरली फिर पेड़ खत्म हो जाता है। बट डाईबैक का मतलब क्या होता है? डाईबैक का मतलब क्या होता है? अपने आप को जिंदा रखने के लिए प्लांट्स क्या करते हैं, अपने रूट्स को बचा के रखते हैं और जनरली पीछे की तरफ से मरना चालू करते हैं, ना कि नीचे की तरफ से मरना चालू करते हैं। यानी कि सबसे पहले उनके जो मतलब पत्तियां हैं पहले वो मर जाएंगी, फिर टहनियां टूट जाएंगी। वो अपने आप को बचाने का एक तरीका है ताकि रूट्स जिंदा रहे, रूट्स में पानी ज्यादा रहे, रूट्स में न्यूट्रिएंट ज्यादा रहे। अगर आपकी रूट्स मजबूत हैं तो आप जल्दी से खड़े हो जाएंगे, यानी कि सॉलिड बेस बना के रखते हैं प्लांट्स भी, ये इनका एक तरीका है। तो यहां पर आप देखिए वाटर और टेम्परेचर, सनलाइट, ये सब एक लिमिटिंग फैक्टर थे। चलिए अब बात करते हैं बायोटिक कंपोनेंट्स की। Abiotic component I hope so आपको क्लियर है, दोबारा से एक बार देखिएगा आपको पूरा बेहतरीन तरीके से समझ में आ जाएगा। अब बात करते हैं what is biotic component. Biotic component का सबसे पहला है प्रोड्यूसर्स, या इनको ऑटोट्रॉप्स कहते हैं। ट्रॉफिक का मतलब क्या होता है? ट्रॉफिक का मतलब होता है नरिशमेंट, कि कौन किससे अपना नरिशमेंट पूरा करता है। नरिशमेंट का मतलब न्यूट्रिएंट कैसे लेते हैं, किस तरीके से खाना पीना चलता है। अगर मैं आपसे बोलूं सेल्फ नरिशमेंट, अपना खाना खुद बनाना, खुद ही खाना, उनको बोलो ऑटोट्रॉप्स। ये अपना खाना खुद बना सकते हैं। कैसे बनाते हैं? बचपन से पढ़ते आ रहे हो यार, फोटोसिंथेसिस, अपना खाना सनलाइट की मदद से बना दिया जाता है। पर आप देखिए सनलाइट की मदद से ही सिर्फ खाना नहीं बनाया जाता, कई सारे जानवर ऐसे भी हैं जो आप देखेंगे पानी के अंदर रहते हैं और वो फाइटोप्लैंक्टन्स कहलाए जाते हैं। दोबारा से समझिएगा, देखिए सिर्फ टेरेस्ट्रियल एरियाज में पेड़ पौधे जो हैं यही सनलाइट से फोटोसिंथेसिस नहीं करते हैं, वाटर के अंदर भी कुछ ऐसे स्पीशीज हैं, मरीन ऑर्गेनिजम्स भी कह सकते हो आप इन्हें, ये भी अपना खाना खुद बना सकते हैं। सिर्फ पेड़ पौधे ही फोटोसिंथेसिस नहीं करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल फाइटोप्लैंक्टन्स, फाइटो का मतलब क्या है? जो फोटोसिंथेसिस कर सके सनलाइट की मदद से। प्लैंकटन का मतलब होता है generally they are very small, और ये top most layer of water पे पाए जाते हैं, एकदम डीप पे नहीं पाए जाते, ये बिल्कुल ऊपर की तरफ पाए जाते हैं। बहुत ही you know बहुत छोटे जानवर होते हैं, प्लैंकटन्स होते हैं एकदम। तो इनमें क्या क्या आ जाता है? डायटम्स आ जाते हैं, कोकोलिथोफोर्स आ जाते हैं, साइनोबैक्टीरियाज आ जाते हैं, डीनोफ्लैगिलेट्स आ जाते हैं। ये आप देख सकते हैं ये सभी फाइटोप्लैंक्टन्स हैं और अपना खाना खुद बना सकते हैं। सो, खाना कौन कौन अपना बना सकता है, जल्दी से दोबारा से सुनिए। खाना ट्रीज, प्लांट्स, ये तो पता ही है आपको। एनिमल्स भी बना सकते हैं, और एनिमल्स में कौन कौन? साइनोबैक्टीरिया, ये डायटम्स, कोकोलिथोफोर्स, ये सब फाइटोप्लैंक्टन्स कहते हैं इन्हें, ये अपना खाना खुद बना सकते हैं। चलिए दोस्तों अब देखिए, फोटोसिंथेसिस से तो आप खाना बना ही सकते हैं, ऑब्वियस सी बात है, आप अपना खाना फोटोसिंथेसिस से बनाते हैं। आप इसके अलावा भी खाना बना सकते हैं केमिकल्स की मदद से। कीमोसिंथेटिक बैक्टीरियाज कीमोसिंथेसिस के प्रोसेस का इस्तेमाल करके भी अपनी एनर्जीज को डिराइव कर सकते हैं विदाउट सनलाइट। और ये कौन से एरियाज होते हैं? हाइपोथर्मल वेंट्स, बहुत ही नीचे गहराई वाले एरियाज जहां पे सनलाइट नहीं पेनिट्रेट कर पाती, वहां पर भी आप देखेंगे फोटोसिंथेसिस तो नहीं हो पाता बट कीमोसिंथेसिस हो पाता है। और इसमें होता क्या है, जनरली कन्वर्ट करा जाता है एक या कार्बन कंटेनिंग मॉलिक्यूल जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड या मीथेन को ऑर्गेनिक मैटर में with the use of inorganic substances such as hydrogen sulphide. तो यानी कि यहां पर प्रोसीजर होता है, दे आर द बैक्टीरियाज जो इन गहराई वाले एरियाज में विदाउट सनलाइट भी अपने खाने को बनाते हैं, and hence they are also known और सब पोर्शन ऑफ ऑटोट्रॉप्स, ये भी ऑटोट्रॉप्स का ही पोर्शन है। चलिए फटाफट से आंसर देखो और बताओ मुझे कि आपने क्या सीखा। Which of the following are autotrophs? क्या सभी प्लैंक्टन्स ऑटोट्रॉप्स होते हैं, क्या मशरूम्स ऑटोट्रॉप्स होते हैं, क्या डायोटम्स ऑटोट्रॉप्स होते हैं, या साइनोबैक्टीरिया? और ऑप्शंस ये दे रखे हैं, बताइए आंसर, जल्दी से सोचिए, मैं आपको बता रहा हूं। देखिए, क्या सभी तरीके के प्लैंक्टन्स जो हैं वो ऑटोट्रॉप्स की कैटेगरी में आते हैं? जी नहीं, ऑटोट्रॉप्स की कैटेगरी में आने वाले प्लैंक्टन्स को हम लोग क्या बोलते थे, अभी हम लोगों ने पढ़ा था फाइटोप्लैंक्टन्स। बट एक और तरीके के प्लैंक्टन्स होते हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, जू प्लैंक्टन्स। जू प्लैंक्टन्स जो होते हैं ये फाइटोप्लैंक्टन्स को खा के अपनी एनर्जी को डिराइव करते हैं, यानी कि दे आर कंज्यूमर्स। तो zooplanktons are consumers, phytoplanktons are जो ऑटोट्रॉप्स की कैटेगरी में आते हैं और जिनको हम प्रोड्यूसर्स का दर्जा देते हैं वाटर इकोसिस्टम के अंदर। So, सभी तरीके के प्लैंक्टन्स नहीं होते, जू प्लैंक्टन्स को तो हम नहीं मानते, उनको तो हम कंज्यूमर्स मानते हैं, तो ऑटोट्रॉप्स में प्रोड्यूसर्स नहीं हैं। मशरूम्स जी नहीं, मशरूम्स कौन है? मशरूम्स आर जनरली फंगी या फंगाई होते हैं और ये सैप्रोफाइट्स की कैटेगरी में आते हैं और इसको हम लोग अभी बाद में देखेंगे। या आप ये कह लीजिए मशरूम्स भी एक तरीके के कंज्यूमर ही हैं, दे आर नॉट प्रोड्यूसर्स। हाँ जी, diatoms, yes, diatom is a type of a phytoplankton, cyanobacteria is a type of a phytoplankton. So answer is 3 and 4, that is B only. चलिए, तो आप देख सकते हो यहाँ पे फाइटोप्लैंक्टन्स प्राइमरी प्रोड्यूसर्स और जू प्लैंक्टन्स प्राइमरी कंज्यूमर। सो ये प्लैंक्टन नहीं होते, ये होते हैं ऑटोट्रॉप्स। अब बात करते हैं कंज्यूमर्स या हेटेरोट्रॉप्स। हेटेरोट्रॉप्स का मतलब वो सभी जानवर जो अपना खाना खुद नहीं बना सकते, यानी कि with the use of sunlight जो अपना खाना बनाते हैं उनको तो हम ऑटोट्रॉप्स कहते हैं। बट ये सभी जानवर अपना खाना डायरेक्टली सनलाइट से नहीं ले सकते, बल्कि इनको इन पर डिपेंडेंट होना पड़ता है, जिनको हम प्रोड्यूसर्स कहते हैं। सो प्रोड्यूसर्स पर डिपेंड होते हैं आपके कंज्यूमर्स। तो कंज्यूमर्स, मैं और आप भी एक कंज्यूमर ही हैं। हम लोग डायरेक्टली सनलाइट, हम जादू नहीं है, है ना, कोई मिल गया कि, कि हम लोगों ने सनलाइट देखी और उससे हमने खाना बना लिया या कुछ बना लिया। सो ऑब्वियसली ये सब भी कंज्यूमर्स का ही एक हिस्सा है। अच्छा, they are dependent on autotrophs and they can not synthesize their own food. इसमें भी चार तरीके के हेटेरोट्रॉप्स होते हैं। देखिए, प्राइमरी कंज्यूमर। अब सबसे पहले आपको ना ये चेन समझनी पड़ेगी, एक बार चेन समझ लो और उसके बाद आपको ये सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। सनलाइट से एनर्जी को डिराइव करा प्लांट्स ने, कैसे करा जानते हो, फोटोसिंथेसिस, ठीक है जी। और प्लांट्स और ये जो ट्रीज या फाइटोप्लैंक्टन्स या कोई भी कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया, ये ऑटोमेटिकली क्या बन जाते हैं भाई, ये बन जाते हैं ऑटोट्रॉप्स, यानी कि प्रोड्यूसर्स की कैटेगरी में आ गए। चलिए, अपनी एनर्जीज को ग्रास हॉपर, टिड्डे ने इनसे खाया, यानी कि ग्रास हॉपर अपनी एनर्जी को प्लांट से लेता है। फिर ग्रास हॉपर को खाता है फ्रॉग, फ्रॉग अपनी एनर्जी को ग्रास हॉपर से लेता है। फिर स्नेक अपनी एनर्जी को मेंढक को खाता है। वल्चर जो है फाइनली सांप को खाता है, और वल्चर जब मर जाता है तो उसको डिकम्पोजर्स खाते हैं, और फाइनली फिर ये मिट्टी में मिल जाते हैं। सो, ये एक चेन है, अभी हम फूड चेन के अंदर ये पढ़ेंगे आगे, बट ये एक चेन होती है जिसको हम लोग फूड चेन बोलते हैं। इस चेन के अंदर ये जो हैं प्लांट्स, इनको तो आप बोलते हो प्रोड्यूसर्स। पहली बार जो प्लांट से या पहली बार जो प्रोड्यूसर्स से डायरेक्ट एनर्जी लेते हैं उन्हें बोलते हैं प्राइमरी कंज्यूमर्स या हर्बीवोर्स। प्राइमरी कंज्यूमर्स और herbivores means those species that directly for the first time take energy from plants and trees. अच्छा, मेंढक ने क्या डायरेक्टली प्लांट्स और ट्रीज से लिया था? जी नहीं। उसने किसको खाया था? उसने ग्रास हॉपर को खाया था। इसका मतलब वो क्या बन जाता है? सेकेंडरी कंज्यूमर या प्राइमरी कार्निवोर। अच्छा, स्नेक ने क्या ग्रास हॉपर को खाया? जी नहीं। क्या उसने प्लांट्स को खाया? जी नहीं। उसने तो फ्रॉग को खाया, और फ्रॉग को एनर्जी कहां से? यहां के थ्रू। तो आप देखो स्नेक्स क्या बन जाते हैं? Tertiary consumer. एंड फाइनली सबसे ऊपर कौन होते हैं? क्वाटनरी कंज्यूमर्स, ओमनीवोर्स। ठीक है जी। तो प्राइमरी कंज्यूमर्स को आप लोग क्या बोल सकते हो? फर्स्ट ऑर्डर कंज्यूमर। इसका एक और नाम होता है, लिख लीजिएगा, यहां पर लिख नहीं रखा है, फर्स्ट ऑर्डर कंज्यूमर। यहां पर आप लोग इसको सेकंड ऑर्डर कंज्यूमर भी बोल सकते हैं, टर्शरी को थर्ड ऑर्डर कंज्यूमर भी बोला जाता है, एंड क्वाटनरी को फोर्थ ऑर्डर कंज्यूमर भी बोला जाता है। और ये डिकम्पोजर्स क्या बन जाते हैं? ये आपके बन जाते हैं सैप्रोफाइट्स। आगे देखते हैं इनके बारे में। ठीक है जी, चलिए। अच्छा, हेटेरोट्रॉप्स जो होते हैं दो तरीके के और होते हैं, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है, ऑस्मोट्रॉप्स और फैगोट्रॉप्स। ऑस्मोट्रॉप्स का मतलब क्या है? जो अपनी यू नो फूड को या न्यूट्रिएंट्स को ऑस्मोसिस प्रोसेस के थ्रू लेते हैं। ऑस्मोसिस प्रोसेस का मतलब क्या है कि डिफ्यूजन के प्रोसेस के थ्रू अपनी एनर्जीज को लेते हैं। जैसे बैक्टीरियाज हैं, फंगी हैं, प्रोटिस्ट होते हैं, मॉलस्क होते हैं, कोरल्स होते हैं, ब्रैक्यूपॉड्स होते हैं, एकिनोडर्म्स हैं, ये सभी जानवर क्या लेते हैं? ऑस्मोसिस प्रोसेस का इस्तेमाल करते हैं। आप लोगों ने जनरली अपने घरों में, आपके घरों में एक चीज लगी होगी जिसको बोलते हैं आरओ। आपने बोला होगा ना आरओ का पानी पी रहे हो, इसको बोलते हैं रिवर्स ऑस्मोसिस। ठीक है जी, उसमें भी ऑस्मोसिस का प्रोसेस इस्तेमाल होता है, बस ये रिवर्स प्रोसीजर है, यहाँ पे ये डायरेक्ट प्रोसीजर के इस्तेमाल करते हैं, यानी कि डिफ्यूजन के प्रोसेस से न्यूट्रिएंट्स को लेते हैं। फैगोट्रॉप्स कौन होते हैं? फैगोट्रॉप्स वो जानवर होते हैं जो खाने को इंजेस्ट करते हैं और फिर अपने शरीर के अंदर डाइजेस्ट करते हैं। अब देखो दोनों में फर्क है। जैसे फर्क क्या है, ये बैक्टीरिया है मान लीजिए, माफ करिएगा डायग्राम्स के लिए, बट मान लीजिए ये बैक्टीरिया है और ये एक फूड का कंपोनेंट है, तो ये इसको बाहर पहले you know dissolve करेगा, इसको छोटे छोटे स्मॉलर कंपोनेंट्स में तोड़ेगा, ब्रेक डाउन करेगा और फिर डिफ्यूजन के प्रोसेस से ये खाना अंदर लेगा। जबकि फैगोट्रॉप्स कौन होते हैं? फैगोट्रॉप्स वो होते हैं जो खाने को डायरेक्टली लेते हैं और इनके पेट में जाकर के, आप देखो इनके पेट में जाकर के ये डाइजेस्ट होता है, इनसाइड देयर बॉडी, शरीर के अंदर डाइजेस्ट हो तो फैगोट्रॉप्स। ऑस्मोट्रॉप्स जो शरीर के बाहर पहले उसको तोड़ते हैं और फिर उसको क्या करते हैं, बैक्टीरिया ले लेते हैं, प्रोटिस्ट ले लेते हैं, फंगी ले लेते हैं, उन्हें बोलते हैं ऑस्मोट्रॉप्स। चलिए फाइनली हम बात करते हैं या सैप्रोट्रॉप्स की गाइस, डीकंपोजर्स या सैप्रोट्रॉप्स को हम रिड्यूसर्स भी बोलते हैं। रिड्यूसर्स क्यों बोलते हो? क्योंकि ये क्या करते हैं, बड़े कंपोनेंट्स को छोटे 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 हिस्सों में तोड़ देते हैं। तो इनका काम है कि वापस से चीजों को एलिमेंटल फॉर्म में लेके आ दिया जाए। तो ये अपनी एनर्जीज को कैसे लेते हैं? मरी हुई चीजों से, डेड ऑर्गेनिक मैटर से, और वो डेड ऑर्गेनिक मैटर को हम लोग क्या बोलते हैं? डेट्रिटस। तो डेट्रिटस से लिया जाता है, डेड ऑर्गेनिक ऑर्गेनिज्म से, मैटर से न्यूट्रिएंट्स को लिया जाता है, तो उन्हें क्या बोलते हैं? डीकंपोजर, सैप्रोट्रॉप्स, और आप रिड्यूसर्स भी कह सकते हैं। जल्दी से एक बार ये वाली वीडियो देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर ये सभी डीकंपोजर्स हैं, ये सभी क्या कर रहे हैं, सैप्रोट्रॉप्स हैं, ये मरी हुई चीजों से अपने खाने के या न्यूट्रिशन को यहाँ पर पा रहे हैं, इसलिए हम लोग इन्हें क्या बोलते हैं, डीकंपोजर्स या सैप्रोट्रॉप्स। जैसे ये ब्रेड का मोल्ड है, आप इस पे देखिए फंगी लगी पड़ी है, ये फंगी भी एक तरीके का क्या बन जाती है, सैप्रोट्रॉप। तो अब यहाँ पर ना एक थोड़ा सा डिफरेंस है स्कैवेंजर्स में, डीकंपोजर्स में और डेट्रिटिवोर्स में। अभी क्या है, देखो जब तक आप डिटेल रूप से नहीं पढ़ रहे हो तब तक तो आप सबको डीकंपोजर ही बोल दो चल जाता है, बट एक्चुअल में इनमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है और वो डिफरेंस आपको पता होना चाहिए, क्योंकि यूपीएससी की प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है कि स्कैवेंजर, डीकंपोजर और डेट्रिटिवोर्स में क्या फर्क है। देखिए सबसे पहले आप एक चीज समझिए, सैप्रोट्रॉप्स का मतलब क्या है? सैप्रो का मतलब जो मरी हुई चीजों से अपनी एनर्जी को लेते हैं, उन्हीं को हम डीकंपोजर भी कह सकते हैं। डीकंपोजर का मतलब जो जनरली खाने को तोड़ करके जो मरी हुई चीजों को, ऑर्गेनिक मैटर को वापस से एलिमेंटल फॉर्म में वापस लाते हैं चेन में। अच्छा देखिए, मान लीजिए सबसे पहले हम मान के चलते हैं कि एक जानवर है वो मर गया। मान लीजिए अभी हम लोग यहाँ पे लेते हैं लायन, एक लायन है उसकी मृत्यु हो गई, वो मर गया। लायन जब मरता है तो जनरली सबसे पहले उसको जो खाने आते हैं ना, सबसे पहले वो आते हैं बड़े वल्चर्स, जीव जंतु, जैकाल, यू नो बहुत सारे अलग अलग तरीके के जानवर आते हैं जो उसको मरे को खाते हैं सबसे पहले। वो जो मरे हुए लायन में से जो मोटा मोटा मांस वास खा जाते हैं वो उनको बोलते हैं स्कैवेंजर्स। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट कौन है? वल्चर। तो वल्चर को देख सकते हो, ये देखिए आप, वल्चर्स जो हैं, क्रो जो हैं, जैकल्स जो हैं, ये सब किसमें आते हैं? They all are part of your scavengers, they are first one to eat. अच्छा, ये स्कैवेंजर्स जो होते हैं अपने खाने को अंदर लेते हैं, यानी कि फैगोट्रॉप्स टाइप, कि ये क्या करते हैं, ऐसे खाना खाते हैं और फिर इनके शरीर में जाके वो डाइजेस्ट होता है। करेक्ट, यहां तक बात क्लियर है। अच्छा अब सुनिए, फिर होते हैं डीकंपोजर्स। डीकंपोजर में जनरली दो ही आते हैं, बैक्टीरिया और फंगी। बैक्टीरिया और फंगी को ही हम डीकंपोजर बोलते हैं, और ये क्या करते हैं, ब्रेक डाउन करते हैं बाहर और एब्जॉर्ब करते हैं न्यूट्रिएंट, जैसा कि मैंने आपको बताया। इनको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑस्मोट्रॉप्स, यानी कि ऑस्मोट्रॉफिक तरीके का इस्तेमाल करा जाता है डीकंपोजर्स के द्वारा। अच्छा, डीकंपोजर्स में ही डीकंपोजर्स में ही एक ग्रुप है जिसको हम लोग बोलते हैं डेट्रिटिवोर्स। डेट्रिटिवोर्स वो होते हैं जैसे nematode, round worms, arthropods, invertebrates. ये इतना समझ लो अभी के लिए, अभी के लिए सिर्फ इतना समझ लो, अर्थवॉर्म्स, मिलीपीड्स, टर्माइट्स, दीमक, ये क्या करते हैं, ये आ, खाने को खा करके फिर डाइजेस्ट करते हैं। दोबारा से बोलता हूं, देखिए कोई जानवर मरा, लायन मरा, सबसे पहले जो खाएंगे वो स्कैवेंजर्स हैं, बट सारा नहीं खाते हैं, छोटा मोटा छोड़ जाते हैं। फिर क्या होता है, उस पे बैक्टीरिया और फंगी भी लगते हैं और उसी पे डेट्रिटिवोर्स भी लगते हैं। आपने देखे होंगे छोटे छोटे कीड़े भी लग जाते हैं। वो जो कीड़े हैं वो डेट्रिटिवोर्स हैं। डेट्रिटिवोर्स क्यों? क्योंकि वो खाने को खाते हैं, वो इंजेस्ट करते हैं, फैगोट्रॉफिक तरीका है। और बैक्टीरिया और फंगी जो हैं वो ही डिकम्पोजर कहलाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो ऑस्मोट्रॉफिक तरीके का इस्तेमाल करते हैं। सो आई होप सो आपको क्लियर होगा। जल्दी से एक क्वेश्चन देखिए, which of the following are known as the saprotrophs. वो सभी जानवर जो दूसरों के खून पर जिंदा रहते हैं, वो सभी जानवर जो दूसरों के शरीरों में जिंदा रहते हैं, वो सभी जानवर जो डिकम्पोज करते हैं डेड ऑर्गेनिक मैटर को, या वो सभी जानवर जो एक ही स्पीशीज के ऑर्गेनिज्म को खा लेते हैं। So obviously the answer is C. But मेरे को एक बात बताओ, जो दूसरों के खून पर जिंदा रहते हैं उसको क्या कहते हैं? एक्स्ट्रा प्रीलिम्स फैक्ट है, याद रखिएगा, इसको बोलते हैं हेमाटोफेजी। हेमाटोफेजी वो सभी जानवर जो दूसरों के खून पर जिंदा रहते हैं। अच्छा, वो सभी जानवर जो दूसरों के शरीरों पे जिंदा रहते हैं, यानी कि एक होता है पैरासाइट, एक होता है उसका होस्ट जिसके शरीर पर वो रहते हैं। आपके बालों की जू, ये भी क्या है? पैरासाइट और एक होस्ट का रिलेशनशिप, ये सभी क्या है? पैरासिटिज्म। अच्छा, एक ही अपनी ही स्पीशीज के जानवर को खा जाएं उसको क्या बोलते हैं? कैनिबलिज्म। कैनिबलिज्म मतलब अपने ही स्पीशीज के जानवर को खा जाते हैं। Which among the following are categorized under autotrophs? जल्दी से बताओ। Phototrophs, chemotrophs, saprophytes, phagotrophs, mixotrophs. So आप जानते हैं फोटोट्रॉप्स का मतलब क्या है? वो सभी जानवर जो फोटोसिंथेसिस करते हैं, बिल्कुल। वो सभी जानवर जो केमिकल्स से अपना खाना बनाते हैं, बिल्कुल कीमोसिंथेसिस। सैप्रोफाइट्स ऑब्वियसली नो, उनको हम लोग ऑटोट्रॉप्स नहीं बोलते हैं। क्यों? क्योंकि वो तो मरी हुई चीजों से खाना खाते हैं, ये कंज्यूमर्स का पार्ट है। फैगोट्रॉप्स जी नहीं, ये भी क्या है? कंज्यूमर्स हैं। अच्छा, मिक्सोट्रॉप्स कौन होते हैं? मिक्सोट्रॉप्स का मतलब होता है वो हेटेरोट्रॉप भी है और वो ऑटोट्रॉप भी है। ऐसे कुछ जानवर होते हैं जो हेटेरोट्रॉप और ऑटोट्रॉप दोनों होते हैं। अब आप बोलो ऐसा कैसे हो सकता है कि अपना खाना खुद भी बना लें और वो कंज्यूमर भी होते हैं? अरे याद करो क्या पिचर प्लांट, बाकी आगे मैं आपको पढ़ाऊंगा पिचर प्लांट के बारे में। पिचर प्लांट क्या होता है? कुछ नहीं, एक ऐसा प्लांट होता है जो क्या करता है, ऑब्वियसली फोटोसिंथेसिस तो करता ही है, बट इसके एक ऐसे करके ना ऐसा एक फ्लैप होता है जिसपे अट्रैक्टेड होते हैं मस्कीटोज और फ्लाइज, और वो आकर के यहाँ बैठते हैं और फिर ये फ्लैप को बंद कर देता है और उसको डाइजेस्ट कर जाता है। यानी कि ये समझ लो ऐसे करके फ्लैप होता है, इस पे आके चिपकती है मक्खियां, वो बंद कर लेता है और खा जाता है।
जानवरों को खाने वाले पेड़ भी होते हैं ना, सुना होगा आप लोगों ने, देखे होंगे कार्टून्स में, वो तरीके के पेड़ को मिक्सोट्रॉप्स आप बोल सकते हो। और कई सारे ऐसे मरीन ऑर्गेनिजम्स भी हैं, कई सारे ऐसे बैक्टीरियाज भी हैं, तो वो हेटेरोट्रॉप्स की कैटेगरी में भी आते हैं और ऑटोट्रॉप्स की कैटेगरी में भी आते हैं। सो ऑब्वियसली आंसर क्या नहीं है, थ्री नहीं है, फोर नहीं है, थ्री और फोर नहीं है, तो ऑब्वियसली ये दोनों ऑप्शन तो एलिमिनेट हो जाते हैं। वन बिल्कुल सही है, टू भी बिल्कुल सही है, so answer becomes one, two and five only. चलिए विद रेफरेंस टू डिकम्पोजिशन बताओ जल्दी से, लो टेम्परेचर और anaerobiosis inhibit the decomposition, decomposition is slower if detritus is rich in nitrogen. देखिए बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, क्या पूछा जा रहा है, कह रहे हैं कि जहां पर भी ठंडक ज्यादा है, लो टेम्परेचर का मतलब ठंडक ज्यादा है, ठंडक ज्यादा है और वहां पर एनारोबायोसिस यानी कि एनारोबिक रेस्पिरेशन हो रही है, ऑक्सीजन की कमी है, एनारोबिक रेस्पिरेशन मतलब ऑक्सीजन की कमी हो जाना, उसकी वजह से डिकम्पोजिशन का प्रोसेस रुक जाता है, इनहिबिट हो जाता है। बिल्कुल सही बात है, yes it inhibits the decomposition. For example what I am trying to say, आप खाने को गर्मी में बाहर रखते हैं तो उस पर फंगस लग जाती है, क्यों? डिकम्पोजिशन का प्रोसेस तेज हो जाता है गर्मी में। बट आप फ्रिज के अंदर रखते हो तो उस खाने को तो वो फंगस नहीं लगती उस पर, बैक्टीरियाज नहीं लगते उस पर, वो सड़ नहीं जाता। क्यों? क्योंकि ठंडक जो है इनहिबिट करती है डिकम्पोजिशन को। सिमिलरली एनारोबिक रेस्पिरेशन जहां पर भी होती है वो इनहिबिट करती है। सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है डिकम्पोजिशन इज स्लोअर अगर डेट्रिटस रिच है नाइट्रोजन में। जी नहीं, अगर डिकम्पोजिशन में होते वक्त नाइट्रोजन ज्यादा है तो डिकम्पोजिशन भी तेज होगा। याद रखना डिकम्पोजिशन और नाइट्रोजन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जितना डिकम्पोजिशन तेज है इसका मतलब नाइट्रोजन ज्यादा है, अगर नाइट्रोजन ज्यादा नहीं है तो डिकम्पोजिशन भी ज्यादा नहीं है। सो ऑब्वियसली आंसर में क्या पूछा गया, करेक्ट स्टेटमेंट बताओ, ये स्टेटमेंट गलत है, ये बिल्कुल ठीक है, so answer is one only. चलिए क्वेश्चन पूछा जा रहा है, consider the following statement regarding humus, जो टॉप लेवल की और सॉइल होती है, आप लोगों ने भी सॉइल की अपर होराइजन देखी होगी, जो डेड ऑर्गेनिक मैटर से सबसे पहले फर्टिलिटी सॉइल बनती है। It is highly prone to microbial action, it serve as a reservoir of nutrients in nature, it undergoes decomposition at a very fast rate. अब सुनो यहां पर क्या कहानी बनाई गई है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए। कह रहे it is highly prone to microbial action. Humus जो होता है वो टॉप लेवल की सॉइल होती है और इस पे माइक्रोब्स जो हैं वो सबसे पहले एक्शन कर सकते हैं। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है it serve as a reservoir of nutrients in nature. Yes, this statement is correct. Second statement बिल्कुल ठीक है, it undergoes decomposition at a very fast rate. अब ध्यान से सुनना, यहां पर ना इनकरेक्ट पूछा है दोस्तों, ध्यान से, और मैं आपको बता रहा हूं ये दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं बिल्कुल। सेकंड स्टेटमेंट इज करेक्ट। अब ध्यान से सुनिए कैसे भाई, ह्यूमस बनता कैसे है? ह्यूमस तब बनता है जब डेड ऑर्गेनिक मैटर पूरा का पूरा डिकम्पोज हो जाता है। तो डिकम्पोज होने के बाद ह्यूमस बनता है, तो इस पे डिकम्पोजिशन होगा क्या? ये तो डिकम्पोज ऑलरेडी हो चुका है ना, तो इस पे डिकम्पोजिशन थोड़ी होगा फिर से, तो ये गलत हो गई। और इस पे माइक्रोबियल एक्शन नहीं होगा। माइक्रोबियल एक्शन किस पे होगा? माइक्रोबियल एक्शन तो तब होगा जब वो चीज क्या है, अभी सिर्फ एक लिटर है, यानी कि गिरा हुआ हिस्सा है, ऑर्गेनिक मैटर है, फिर वो टूट करके जब ह्यूमस बन गया तो उस पर कोई माइक्रोबियल एक्शन नहीं होता, माइक्रोबियल एक्शन तो पहले ही हो चुका है। सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन में पूछा गया था इनकरेक्ट बताओ, आंसर इज बी। चलिए यहाँ पे फटाफट से देखते हैं, क्वेश्चन है पीवाईक्यू है, which of the following are detritivores. जल्दी से देखिए, अर्थवॉर्म बिल्कुल होते हैं, डेट्रिटिवोर्स बिल्कुल खाते हैं फैगोट्रॉप्स की तरह। जेलीफिश होती हैं क्या, थोड़ा सा क्वेश्चन मार्क है। मिलीपीड्स बिल्कुल होते हैं, वुड लाइस बिल्कुल होते हैं, जो टर्माइट्स भी कह सकते हो आप। देखो 135 तो होते ही होते हैं। अब सवाल यह है कि 135 कहां कहां दे रखा है, यहां दे रखा है 135 और यहां दे रखा है, ये ऑप्शन तो गलत ही हो गए। दूसरी चीज क्या बोली गई है, जेलीफिश और सी हॉर्स। देखो बेशक आपको जेलीफिश के बारे में पता ही नहीं पता है, बट सी हॉर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। They are consumers. Sea horse जो हैं ये नहीं आ, क्या करते हैं, मरी हुई चीजों से खाते हैं, दे आर कंज्यूमर्स। तो ऑब्वियसली ये डेड ऑर्गेनिक मैटर्स को रिलीज नहीं करते हैं और उससे नहीं खाते हैं। So sea horse is not a detritivores. So if fourth is wrong, so answer becomes 135 only, and obviously jellyfish भी नहीं है। हाँ जी दोस्तों, अब बात करते हैं व्हाट इज इकोलॉजी। इकोलॉजी क्या है? देखिए इकोलॉजी जो है it is the study of how living organisms interact with each other and their environment. It is derived oikos word habitation, logos का मतलब होता है स्टडी। अब पहले समझते हैं क्या है। मैं आपसे एक चीज पूछता हूं कि मेरे को पहले तो ये बताओ इकोनॉमिक्स और इकोनॉमी में क्या फर्क है? इकोनॉमिक्स और इकोनॉमी में एक बहुत छोटा सा फर्क है। क्या आप इकोनॉमिक्स पढ़ते हो, इकोनॉमी पढ़ते हो? इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट है जिसके अंतर्गत इकोनॉमी के बारे में पढ़ा जाता है। जैसे कि आपकी यूपीएससी में टॉपिक दे रखा है इंडियन इकोनॉमी। इंडियन इकोनॉमी मतलब आपको इंडियन इकोनॉमी के बारे में पढ़ना है, बट जिस सब्जेक्ट के अंदर आप पढ़ते हो उसको क्या बोलते हैं हम? इकोनॉमिक्स। ऐसे ही अगर मैं आपसे बोलूं आप अभी पढ़ क्या रहे हो मेरे साथ Environment के बारे में, इकोसिस्टम के बारे में, क्लासिफिकेशन ऑफ इकोसिस्टम, ये वो सारी चीजें हम पढ़ रहे हैं, बट जिस सब्जेक्ट के अंदर हम पढ़ते हैं ना इसको, उसको बोलते हैं ecology. Ecology is nothing but subject matter, यानी कि सब्जेक्ट का नाम इकोलॉजी है, इसलिए हम लोग बोलते हैं environment and ecology. So ecology is the subject under which environment is studied. And कौन पढ़ता है ये? इकोलॉजिस्ट पढ़ते हैं।
अच्छा, इसके आप देखेंगे ट्रेसेस वो एंशिएंट टाइम पीरियड से देखने को मिले in the early human civilization. आप ये पढ़ेंगे, आर्टिकल्स आ रखे थे you know different different news में, तो मैंने उसको कोलैबोरेट करके आपके सामने लाने की कोशिश करी है कि भाई कई सारी रिसर्च हुई, वहां पर भी ये पता चला। और जब आप हिस्ट्री पढ़ते हो उसमें भी आप पढ़ते हो कि early human civilization in the Indus Valley civilization people had great knowledge and deep knowledge about the natural forces, plants and animals. Even आप देखेंगे डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स भी वहां पर मौजूद था, तो ट्रेसेस ऑफ एनिमल्स भी मिले हैं सील्स के ऊपर। So the whole point is कि उनको नॉलेज थी, एग्रीकल्चर भी करना आता था, इसका मतलब प्लांट्स की नॉलेज तो रही है। और सिर्फ वही नहीं, हमारे इकोलॉजी में पास्ट में इनकी नॉलेज बहुत रही है। जैसे फॉर एग्जांपल वेद, संहिताज, ब्राह्मणाज, आरण्यकाज, उपनिषद, इन सब में ये सारी चीजें दे रखी हैं। आप पढ़ेंगे जब चरक संहिता, तो इसमें आप पढ़ेंगे कि चरक संहिता के अंदर प्लांट्स की नॉलेज बहुत अच्छे से दे रखी है। जब आप सुश्रुत संहिता पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा आयुर्वेद के अंदर ये सारी चीजें दे रखी हैं, यूनानी के अंदर, योग पतंजलि के अंदर ये सारी चीजें दे रखी हैं। So the whole naturopathy and all these concepts के अंदर एक चीज पता चलता है कि हम लोगों को इकोलॉजी का सब्जेक्ट जो है वो हमारे शास्त्रों के अंदर दे रखा है, पढ़ाया जाता था, बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा माना जाता था। और फिर इसकी मॉडर्न डेफिनेशंस जॉर्ज बफन ने दी नेचुरल हिस्ट्री 1756 में उन्होंने किताब लिखी, उसके अंदर बताया। हैंस रीटर ने इकोलॉजी टर्म की सबसे पहले स्थापना करी। और सबसे इंपॉर्टेंट जो आपको याद रखना है, अर्नस्ट हेकल सबसे पहले व्यक्ति जिन्होंने फर्स्ट क्लियर डेफिनेशन दी कि इकोलॉजी क्या होती है। चलिए फाइनली अब हम समझते हैं Environment, Habitat, Ecosystem और इकोलॉजी में फर्क। देखिए इकोलॉजी स्टडी, इकोलॉजी का मतलब क्या है? पढ़ाई, किसके अंदर हम पढ़ेंगे। इकोसिस्टम द्वारा से इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फंक्शनल यूनिट है और इंटरेक्शन है, यानी कि लाइफ यहां पर मौजूद है। अगर मैं हैबिटेट बोलूं तो छोटे ecosystem, habitat is small ecosystem, और Environment, Environment के अंदर तो बायोटिक और अबायोटिक दोनों हो सकता है। जरूरी नहीं है कि Environment के अंदर हमेशा बायोटिक हो ही हो, ऐसे एरियाज भी हो सकते हैं जहां पे सिंपली अबायोटिक ही मौजूद होता है। सो, इस डायग्राम से आप बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। देखिए इसमें कई सारे कॉम्बिनेशंस दे रखे हैं। फॉर एग्जांपल Environment क्या है? Environment ये सारा Environment है हमारे लिए। Environment is a very holistic term. Environment के अंदर बायोटिक बायोटिक भी आ जाते हैं, सिर्फ बायो अबायोटिक भी आ जाते हैं, तो ये तो होता ही होता है। अगर मैं आपसे बोलूं अब इसमें और हैबिटेट में क्या फर्क है, देखो हैबिटेट छोटा भी हो सकता है, हैबिटेट बड़ा भी हो सकता है, बट हैबिटेट में एक चीज कंपलसरी है, life is a essential component, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा एक चीज और, हैबिटेट अगर हैबिटेट्स को आपस में एक दूसरे के कंपैरिजन में बोलोगे तो हैबिटेट्स जो होते हैं वो बड़े और छोटे हो सकते हैं, बट अगर मैं हैबिटेट और इकोसिस्टम में डिफाइन करूंगा तो हैबिटेट और इकोसिस्टम में क्या फर्क है? Ecosystems are bigger and habitats are smaller. तो ये इकोसिस्टम भी और इकोसिस्टम के अंदर भी लाइफ मौजूद होती है। और Environment में ऐसे बहुत सारे एरियाज हो सकते हैं जहां पर लाइफ मौजूद ना हो, सिर्फ अबायोटिक फैक्टर हो। देखो Environment में biotic biotic, abiotic abiotic, biotic abiotic, ये तीनों मौजूद हो सकते हैं। बट इकोसिस्टम में बायोटिक इज एसेंशियल, हैबिटेट में बायोटिक इज एसेंशियल, ये जरूरी है। और इकोसिस्टम हैबिटेट में क्या फर्क है? Ecosystems are generally bigger, not well defined, whereas habitats are well defined. और इकोसिस्टम छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। सिमिलरली हैबिटेट छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। पर हैबिटेट और इकोसिस्टम को जब कंपेयर करोगे तो हैबिटेट छोटा होता है और इकोसिस्टम्स बड़े होते हैं। क्या ये बात क्लियर है कि नहीं है? लाइफ इज द बेसिस, यहां पे जरूरी नहीं है लाइफ हो। यानी कि अगर मैं एक और पॉइंट बोलूं, इकोसिस्टम और हैबिटेट Environment का ही हिस्सा है, बट Environment में एक और हिस्सा ऐसा है जहां पे सिर्फ अबायोटिक अबायोटिक होता है, वो इकोसिस्टम और हैबिटेट नहीं है। सो, आप एक बार देख सकते हैं इनमें डिफरेंस क्या है और क्या-क्या बेसिक फर्क है, हम लोग पहले भी देख चुके हैं। एक क्वेश्चन देखते हैं फाइनली आपके अंडरस्टैंडिंग को कि consider the following statements with regard to difference between ecosystem और हैबिटेट में फर्क बताओ। इकोसिस्टम जो है वेल डिफाइंड होते हैं, हैबिटेट्स नहीं होते हैं। जी नहीं, ये बिल्कुल स्टेटमेंट गलत है। Ecosystems are not well defined and habitats are well defined, तो ये स्टेटमेंट गलत है, वन गलत है। तो देखो ऑप्शन के अंदर two and three and three तो है ही, थर्ड पहले से ही सही है। क्यों? क्योंकि तीन दोनों में दे रखा है। Many habitats together make an ecosystem, बहुत सारे हैबिटेट छोटे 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 एक इकोसिस्टम बनाते हैं, बिल्कुल सही बात है, जहां पे बायोटिक और अबायोटिक इंटरेक्ट करते हैं, तो थर्ड तो करेक्ट है ही क्या। और सेकंड में क्या दे रखा है, life is an essential component in habitats, life एक बहुत ही एसेंशियल कंपोनेंट है हैबिटेट का, जबकि ecosystem can exist with abiotic only. अरे नहीं भाई, life is the essential component of both. So I hope so आपको क्लैरिटी के साथ ये सारे कंसेप्ट्स क्लियर होंगे। आप प्लीज बताइएगा अगर आपको कोई भी डाउट होता है, और हम तीसरी वीडियो के साथ जल्द मिलते हैं। Thank you so much. Revise करते रहिएगा और पढ़ते रहिएगा।